सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
सो गाइस, क्या आप लोग भी व्हाट्सअप का यूज करते हैं? तो आज के वीडियो में आपको व्हाट्सअप की फाइव इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में बताएंगे, जो कि आपके बहुत काम आती हैं और आपको इन सेटिंग के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। तो क्या है सेटिंग, इस सेटिंग को हम किस तरह से यूज कर सकते हैं, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है आज़ाद कुशवाहा, आप देख रहे हैं बी स्मार्ट विद गुरु। तो यहाँ पर आपको सबसे पहली सेटिंग ये है, कई बार ऐसा होता है कि आपको व्हाट्सएप पर आपका फ्रेंड या फिर कोई भी व्यक्ति अब मैसेज भेजता है और आप चाहते हैं कि हम उस मैसेज को देख लें, लेकिन हमारे फ्रेंड को पता ना लगे कि हमने उस मैसेज को देख लिया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर अपने दूसरे नंबर से यहाँ पर चार पांच मैसेज किए हुए हैं। तो यहाँ पर हम और दो तीन मैसेज कर देते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ये मैंने मैसेज कर दिए और तो यहाँ पर ये मैसेज मैंने और कर दिए। यहाँ पर नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं कि सामने वाले व्यक्ति ने क्या मैसेज किए हैं, लेकिन वो कुछ समय के लिए होते हैं और हमें फिर नहीं दिखते हैं कि हम पढ़ भी नहीं पाते हैं और सामने वाले व्यक्ति ने क्या मैसेज किए वो चले भी जाते हैं। लेकिन आज आपको ऐसा तरीका बताएंगे जिससे आप लोगों के मैसेज को देख लेंगे लेकिन सामने वाले व्यक्ति को नहीं पता चलेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या, सर्च बार मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी नाम है, जो, जो भी नाम से आपने नंबर सेव कर रखा है उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख रहे हैं उसकी सारी चैट आपको दिखेंगी। देखिए कि यहाँ पर नौ बज के उनचास मिनट पे किया है, नौ अड़तालीस पे, नौ अड़तालीस पे, नौ अड़तालीस पे। यहाँ पर जो भी मैसेज किए हैं देख सकते हैं आप कि यहाँ पर क्या प्रोफाइल फ़ोटो है, मतलब एक्स वाई जेड है, सारी चीज़ आप इनमें कर सकते हैं। तो ये एक फीचर है, इसको आप यूज कर सकते हैं, लेकिन ये फीचर आपके बहुत कम समय के लिए काम आता है। कई बार ऐसा होता है गलती से आप क्लिक कर देते हैं तो सामने वाले व्यक्ति को पता लग जाता है कि आपने उसके मैसेज को देख लिया है। लेकिन आज आपको एक ऐसा तरीका और इसके साथ बताऊंगा जिससे आप ये भी पता लगा सकते हैं, अगर आप उसके कॉन्टेक्ट पे क्लिक भी कर देंगे लेकिन फिर भी सामने वाले व्यक्ति को पता नहीं चलेगा। तो वो क्या है, उसके लिए आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, सेटिंग में आएंगे, अकाउंट में आएंगे और प्राइवेसी में आएंगे और यहाँ पर आपको रीड रिपीट का ऑप्शन दिखेगा, इसको आप ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद इसमें आपकी दो सेटिंग है, फर्स्ट एंड सेकंड। फर्स्ट ये है कि आपको कोई भी व्यक्ति मैसेज भेजता है, जैसे कि हमने देखे यहाँ पर ये मैसेज लिख दिया और यहाँ पर हम इस मैसेज को देख लेते हैं। देखिए मैंने इस मैसेज को देख लिया, ठीक है। अब हम करते क्या है, यहाँ पर देखिए इस मैसेज को हमने देख लिया लेकिन फिर भी सामने वाले व्यक्ति को नहीं पता चला कि हमने इस मैसेज को देख लिया। अब इसका दूसरा तरीका भी है, वो दूसरा क्या है कि आप कोई भी स्टेटस लगाएंगे, कोई भी स्टेटस लगाएंगे लेकिन सामने वाले व्यक्ति को पता नहीं लगेगा, ओ सॉरी, किसी के भी स्टेटस को देखेंगे सामने वाले व्यक्ति को पता नहीं चलेगा कि आपने उसके स्टेटस को देखा है। तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए इस स्टेटस को मैं देख रहा हूँ और यहाँ पर मैं इनको एक रिप्लाई भी कर देता हूँ। देखिए हाई का रिप्लाई किया और यहाँ पर देखिए इन व्यक्ति को पता नहीं चलेगा कि हमने ये देखिए आ चुका है, लेकिन इनको पता नहीं चलेगा कि हमने इस स्टेटस को देखा है। देख सकते हैं, नहीं पता चल रहा। तो ये भी आपके लिए एक अच्छा फीचर है। फर्स्ट है, सेकंड कैसी ट्रिक लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलते हैं अपने तीसरे तरीके की ओर। तो तीसरा तरीका हमारा ये है कि कई बार ऐसा होता है कि आपकी कुछ चैट प्राइवेट होती हैं और आप चाहते हैं कि ये चैट हमारी डिलीट ना हो और हम इन चैट को सिक्योर रख पाएँ, यानी कि एक तरह से सुरक्षित रख पाएँ, जब भी हम इन चैट को ढूँढने की कोशिश करें तो हमें आसानी से मिल पाएँ। तो हम कैसे कर सकते हैं वो भी आपको बताते हैं। जैसे कि हम एग्जांपल के तौर पे हमारी ये दो फ़ोटो है, ये वाली फ़ोटो ये हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको हम जब भी ढूंढना चाहते हैं हमें आसानी से मिल जाए और कभी भी हमारी जल्दी डिलीट ना हो। तो इसके लिए आप कर क्या सकते हैं, यहाँ पर आपको स्टार का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे, ये फ़ोटो आपकी यहाँ से एक तरह से गायब हो जाएगी। देखिए यहाँ पर अनहाइड हो गई और यहाँ पर हाइड हो गई। तो ये फ़ोटो यहाँ से चली गई है और यहाँ पर हमारे स्टार के अंदर ये फ़ोटो आ चुकी है। देखिए अगर आप देखना चाहते हैं तो मैसेज में आएंगे और यहाँ पर आपके सामने ये फ़ोटो आ चुकी है, देख सकते हैं ये वाली। तो देख सकते हैं ये फ़ोटो हमारी आ चुकी है और यहाँ पर आप इस तरीके से बड़ी आसानी से अपनी फ़ोटो को एक तरह से छुपा सकते हैं, हाइड कर सकते हैं। तो ये मेरे लिए फ़ीचर एक अच्छा है, जिसको आप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हमने चौथे फीचर की ओर। तो मैंने आपको तीन फीचर बता दिए। पहला, ब्लू टिक शो ना हो, दूसरा स्टेटस में किसी के देखो पता ना चले, और यहाँ पे जो चौथा है, सॉरी जो तीसरा था वो आपको अभी मैंने जो जस्ट बताया हाइड करने का, ठीक है। अब चलते हैं अपने चौथे तरीके की ओर, ठीक है। चौथा हमारा क्या है कि कई बार ऐसा होता है कि आप अपनी चैट लोगों को भेजना चाहते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपकी गर्लफ्रेंड या फिर कोई भी शक करता है कि आप अपनी पूरी चैट को भेजिए, तो आप करते क्या है, नॉर्मली तरीके से स्क्रीनशॉट लेते हैं फिर उसके बाद भेजते हैं। लेकिन ये तरीका पुराना हो चुका है, ख़राब हो चुका है। तो अगर आप अपने व्हाट्सएप की चैट किसी को भी भेजना चाहते हैं तो उसके लिए आप करेंगे क्या, इमोजी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर उस, उस व्यक्ति को ओपन कर लेंगे और यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, मोर पे आएंगे और यहाँ पर एक्सपोर्ट चैट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, विदाउट मीडिया, इन मीडिया। तो आपको इन मीडिया अगर फ़ोटो भी चाहते हैं उसके साथ में तो फ़ोटो पे भी क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। तो जिसको भी भेजना चाहते हैं उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप उसको इस तरह से भेज देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सारी फ़ोटो, वीडियो, गैलरी वैलरी जो भी है वो सारी की सारी उस व्यक्ति को चली जाएगी, जो भी आपने एक्स वाई जेड भेजी है तो सारी चीज़ चली जाएगी, ठीक है। तो ये भी आपके लिए एक अच्छा फीचर है, एक साथ में एक क्लिक में चला जाएगा। और अगर आप इसके इन मीडिया के कोई चैट भेजना चाहते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर एक्सपोर्ट पे चलेंगे और मोर पे चलेंगे, एक्सपोर्ट पे जाएंगे और यहाँ पर अगर आप इसको विदाउट मीडिया करते हैं तो आपको इस तरह से व्हाट्सएप पे शेयर करने का ऑप्शन मिलेगा, इसको आप शेयर कर देंगे और यहाँ पर आपका इस तरह से जाएगा और यहाँ पर आप इसको देखेगा कोई सामने वाला व्यक्ति तो उस तरह से उसको एक सीक्रेट चैट दिखेगी। मैं आपको दिखाता हूँ कुछ इस प्रकार से।
देखिए ये काफ़ी सारी मैसेज आ चुके हैं। तो यहाँ पर हम सीक्रेट चैट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखिए इस तरह से उसको दिखाई देगा, जो कि एक तरह से देखा जाए तो अच्छा है, लेकिन यहाँ पर ये चल नहीं रहा फ़िलहाल, थोड़ी देर में चल जाएगा, कभी-कभी ऐसा हो जाता है नहीं चलता है, ठीक है। तो इस तरह से आप बड़े आसानी से भेज सकते हैं। तो ये हमारे चार तरीके हैं और पांचवा तरीका आपको क्या है, पांचवा तरीका मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि उसके लिए आप वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर जो हमारा पांचवा तरीका है वो ये है कि अगर आप ये व्हाट्सएप को डाउनलोड करना चाहते हैं, ये व्हाट्सएप जो मैं यहाँ पे ये स्क्रीन पे यूज कर रहा हूँ, तो ये हमारा पांचवा, अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप आएंगे टेलीग्राम चैनल पे और यहाँ पर आप सर्च बार पे क्लिक करेंगे, लिखेंगे आज़ाद कुशवाहा। तो हम लिख लेते हैं आज़ाद कुशवाहा और पहले चैनल को ज्वाइन कर लेंगे। और ज्वाइन करने के बाद यहाँ पर हमारे सामने इस तरह का पेज खुलेगा, इस एप्लीकेशन को ज्वाइन कर लेंगे और यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद सारे फीचर आपके में आ जाएंगे। अगर आप इनको यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आप इसकी और वीडियो को देखना चाहते हैं जैसे कि, तो आप आएंगे आज़ाद कुशवाहा चैनल पे, यहाँ पर लिखेंगे आज़ाद कुशवाहा और यहाँ पर आप चैनल पे आएंगे और यहाँ पर आप प्लेलिस्ट में आएंगे और यहाँ पर आपको सेवन वीडियो या फिर एट वीडियो की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। यहाँ पर आप ये सारी वीडियो को देख सकते हैं। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।